जय गुरु जी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी नया सत्संग वीडियो Guruji Maharaj चैनल पर अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत आ जाए और फिर आप जल्दी से चैनल पर आएँ और महाराज का दिव्य आशीर्वाद ले पाएँ, वो भी सत्संग सुनकर। जय गुरु जी आज मैं आप सबके साथ जो सत्संग शेयर करूंगा वो हमें व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त हुआ है। हमें बेहद ही अच्छा लग रहा है कि आप हमें अपनी मैजिकल जर्नी भेज रहे हैं। संगत जी ऐसे ही अपने प्यारे प्यारे सत्संग हमारे साथ शेयर करते रहें, चाहे आप हमें व्हाट्सएप पर हिंदी में टाइप करके भेजें या फिर नोटबुक में लिखकर या फिर ऑडियो रिकॉर्ड करके। हमारी आपसे सिर्फ एक छोटी सी विनती है, जब भी आप अपना नया सत्संग रिकॉर्ड करें तो उसको एक शांत वातावरण में ही रिकॉर्ड करें। संगत जी आज जो हम सत्संग सुनेंगे वो एक गुरु भक्त आंटी जी का है और आंटी जी अपनी पहचान गुप्त रखना चाहती है, जो हम समझ सकते हैं। चलिए आज का ये सत्संग हम आंटी जी के बोले हुए शब्दों में ही हम सब सुनते हैं। बहुत ही अद्भुत सत्संग शेयर करा है आंटी जी ने। आज आप इस सत्संग को ध्यान से और अंत तक सुने, जिससे महाराज का दिव्य आशीर्वाद आप सभी को मिल सके। आंटी जी ने जैसा सत्संग हमारे साथ शेयर करा है वैसे ही आप सबके साथ इस सत्संग के माध्यम से आज साझा करने जा रहे हैं। इसलिए आप सभी संगत सत्संग के अंत तक बने रहना और सत्संग को बहुत ध्यान से सुनना और सत्संग को बीच में ना छोड़ें, क्योंकि सत्संग सुनने वाले का भी कल्याण होता है और सत्संग करने वाले का भी। और हो सकता है जो आप आज सत्संग सुने उससे आपको भी अपने कई सवालों के जवाब मिल जाएं। चलिए सत्संग शुरू करते हैं। जय गुरुजी।
जय गुरुजी संगत जी, shukrana guruji, लख लख बार शुक्राना, कोटि कोटि शुक्राना, अनंतम अनंतम बार शुक्राना। मेरी ज़िंदगी में आने के लिए शुक्राना, मुझे संभालने के लिए शुक्राना। संगत जी, बहुत देर से गुरुजी के मैसेजेस आ रहे थे कि पुत्र अपना सत्संग शेयर कर, लेकिन मैं वो ऐसे ही टालती जा रही थी। मुझे माफ़ करना गुरुजी इस बारे में। संगत जी आप ही मुझे माफ़ करना, कोई भी गलती हो जाए मुझसे ये सत्संग सुनाने में तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। मैं कैलिफोर्निया में रहती हूँ संगत जी, और मैं गुरुजी के साथ अगस्त 2023 में जुड़ी थी। जब से मैं गुरुजी के साथ जुड़ी हूँ, मेरे साथ इतने इतने ब्लेसिंग्स मिली हैं कि जिनका बखान करना भी मतलब मेरी तो कोई औकात ही नहीं है कि मैं मतलब गुरुजी का कोई बखान कर सकूँ। आ, लेकिन फिर भी मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करना चाहूँगी। मैं, मुझे नहीं पता मैं क्या कहूँगी, मैं गुरुजी के सामने बैठी हूँ, जो गुरुजी बुलवाएंगे वो ही बोलूँगी आज। आ, जब मैं गुरुजी के साथ जुड़ी थी तो तब मैं मेंटली, फिज़िकली, फाइनेंशियली, इमोशनली हर तरफ से मैं टूट चुकी थी, हर तरफ से हार चुकी थी। जब से गुरुजी ने हाथ पकड़ा है तब से आ, मतलब लाइफ पूरी तरह से बदल गई है। अभी मेरे को ऑलमोस्ट एक साल होने को आया है और गुरुजी ने मतलब 360 डिग्रीज पूरी लाइफ चेंज करके रख दी है। आ, ये नहीं है कि जैसे सब लोग कहते हैं गुरुजी नींबू की तरह नचोड़ते भी हैं और आपकी परीक्षा भी लेते हैं, या फिर मैं कहूँगी कि वो परीक्षा शायद होती है या उस टाइम पे गुरुजी अभी आपके कर्म कटवा रहे होते हैं, तो आपको जैसे दस परसेंट कहते हैं भुगतना पड़ता है, तो वो तो भुगतना पड़ता ही है। लेकिन आप मतलब गुरुजी पे आ, आ, पूरा विश्वास रख के चलें और गुरुजी से गुरुजी पे अगर आप सब छोड़ के चलते हो तो गुरुजी सब कुछ बहुत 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 सही कर देते हैं, बहुत ठीक कर देते हैं। आ, मेरी लाइफ में इतनी नेगेटिविटी थी और गुरुजी ने इतनी नेगेटिविटी हटाई है लाइफ से और इतने कष्ट गुरुपा ने अपने ऊपर लिए हैं। और मुझे हर जब मैं शुरू शुरू में थी, जब मैं आ, मेरे कष्ट कट रहे थे, मैं बहुत कई बार फ्रस्ट्रेट भी हो जाती थी। आ, तो गुरुपा ने तब भी मतलब जो दस परसेंट कष्ट आपको कटवाते भी हैं, इतनी अपनी प्रेजेंस फील करवाते हैं, कभी बटरफ्लाई के रूप में, कभी सेवन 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 के रूप में, नंबर्स में, हर जगह आपको शुरू शुरू में तो मुझे बहुत ज़्यादा बटरफ्लाईज दिखती थी, हर जगह बटरफ्लाईज दिखती थी। गुरुजी मतलब ये कहने की कोशिश, मतलब आपको बता रहे बता रहे होते हैं कि मैं तेरे साथ और साथ साथ में मतलब मैसेजेस भी आते थे यूट्यूब पे कि पुत्र तू चिंता ना कर, मैं तेरे नाल आ। और मैं कभी कभी बहुत ज़्यादा घबरा जाती थी, लेकिन हर बार गुरुजी ने आ, कभी लाइट फ्लैश करके, गुरुजी के बहुत तरीके हैं आपको ब्लेस करने के और बहुत तरीके हैं अपनी प्रेजेंस शो करने के लिए। आ, सब लोग आ, सब लोग कहते हैं मतलब गुरुजी तितली रूप में भी दर्शन देते हैं, ओम रूप में दर्शन देते हैं, रोजेस की स्मेल आती है। आ, आ, मैं ये भी कहूँगी कि कई बार गुरुजी आपको कई सिग्नल्स देते हैं जो सिर्फ आपके लिए ही होते हैं, आपने कई सुने भी नहीं होते। तो आप प्रेजेंस ऑफ माइंड अगर हम रखें और आसपास देखें तो काफ़ी गुरुजी के सिग्नल्स आपको कई बार कितने तरीकों से मिल जाते हैं। नॉट जस्ट कि मुझे मतलब सेवन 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 की ब्लेसिंग्स तो कई बार मिली हैं और बाकी एंजेलिक नंबर्स की three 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 four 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 इस तरह से अपनी प्रेजेंस दिखाते हैं। कई बार ऐसे मतलब एकदम से ए, मैं हैरान हो जाती हूँ कि आप सड़क पे खड़े हो, क्रॉसिंग कर रहे हो और आपके सामने से दो तीन चार गाड़ियाँ निकलती हैं और सबका सेम नंबर। You should, ये ज़रूरी नहीं है कि वो एंजेलिक नंबर हो या कैसे, कुछ भी नंबर हो सकता है। जैसे कई बार two three two, eight five nine, कुछ भी ऐसे नंबर्स, लेकिन हर गाड़ी का वही। आपको हैरानी होती कि ऐसे कैसे हो सकता है कि सड़क पे चार गाड़ियाँ निकल रही है और सबका नंबर सेम है। ये ये सिर्फ गुरुजी ही कह सकते हैं। कैसे करते हैं, क्यों करते हैं, मतलब गुरुजी ही जानते हैं। गुरुजी ने मेरे सपने में आके भी मेरे कष्ट काटे हैं। सपने में मैंने एज सच गुरुजी को कभी नहीं देखा है, लेकिन सपने में एक दो बार मुझे इंसिडेंसेस हुए हैं। कई बार मतलब आ, आ, जब मुझे ब्लैक मैजिक के मैसेजेस आते थे तो एक बार मुझे सपना आया कि मैं बड़े मंदिर में हूँ और वहाँ पे जैसे ही हम लंगर प्रसाद खा के हटते हैं तो किसी ने किसी ने वहाँ पे बहुत ज़्यादा उल्टी कर दी। तो सुबह मुझे मैसेज आया कि मैंने तेरे कष्ट काट दिए हैं। सो गुरुजी के अपने तरीके हैं ये सारे आपको ब्लेस करने के। गुरुजी ने मुझे बताया कि ब्लैक मैजिक हुआ है, लोगों की नेगेटिविटी है तुम्हारे ऊपर, लेकिन शुरू शुरू में मैं इस चीज़ को नहीं मानती थी कि मुझे लगता था कि मेरे ऊपर मतलब आ, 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 ऐसे कैसे ब्लैक मैजिक ना, तो बहुत सत्संग आते थे। तो मुझे लगता था कि कई बार शायद अपना यूट्यूब चैनल प्रमोट करने के लिए या कैसे आ, लगा देते हैं कि black magic and all that. पर संगत जी गुरुजी ने काफ़ी कुछ मुझे दिखाया, मुझे कन्विंस, मतलब अब मुझे काफ़ी कन्विक्शन है कि जब भी आ, आ, मतलब मेरे ऊपर ब्लैक मैजिक हुआ हुआ था या नेगेटिविटी का इफेक्ट हुआ हुआ था, किसी की जेलसी करके या कैसे, और बहुत बहुत ज़्यादा करीबी रिश्तों ने में ही था। आ, मतलब जिन रिश्तों का आप कभी सोच भी नहीं सकते हो कि वो आ, ऐसे कर, मतलब ऐसा आपका कुछ कर सकते हैं। आ, तो फिर काफ़ी देर के बाद मुझे ये भी किसी सत्संग से पता चला और मुझे समझ आई आ, कि जब गुरुजी ब्लैक बटरफ्लाई के रूप में आपको दर्शन देते हैं तो तो वो भी कोई आपका सिग्नल होता है ब्लैक मैजिक का या कैसे। तो मैंने नोटिस करना शुरू किया कि जब भी आ, जब भी मुझे यूट्यूब पे ये मैसेज आता था ना कि पुत्र तू अज ध्यान नाल रही, अज तेरे उत्ते बड़ा बड़ा कष्ट आने वाला हैगा, तो ये भी कई बार हम लोग सोच लेते हैं कि शायद ऐसे ही किसी ने लिख दिया होगा, पर नहीं संगत जी, वो वो मतलब आ, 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 किसी ने जब भी ऐसे आता था तो गुरुजी मुझे ब्लैक बटरफ्लाई में दर्शन देते थे। और फिर मैंने ये भी नोटिस करना शुरू किया कि जब भी मुझे आ, उन उन लोगों का किसी का फ़ोन आता था तो तब भी मुझे ब्लैक बटरफ्लाई के रूप में दर्शन मिल होते थे। तो मुझे लगा कि इस चीज़ का कोई कनेक्शन है। आ, और एक एक सत्संग मैं आपको बताना चाहूँगी संगत जी कि मैं अपने डॉगी के साथ कहीं बाहर गई थी। तो मुझे स्टोर से रियल क्विक मुझे कुछ बाय करने के लिए जाना था और मेरा डॉगी कार में था। तो मैं डॉगी को स्टोर में वो अलाउड नहीं था तो वो इसको अंदर नहीं लेके जा सकती थी। तो मुझे कार कार में रियल क्विक मैंने कहा इसको छोड़ के चली जाती हूँ। और यहाँ पे जैसे डॉग को कार में छोड़ के जाना भी मतलब लोग चुरा लेते हैं आपका डॉग ना, बेच देते हैं, अच्छी ब्रीड का हो या कैसे, तो मतलब वो चुराते हैं लोग डॉग को। पर मुझे स्टोर में जाना भी था और ये मेरे साथ था, तो मैंने जल्दी से इसको कार में कार में छोड़ा और मैंने गुरुजी से प्रेयर किया। मैंने कहा गुरुपा आप इसका ध्यान रखना, मैं मैं भाग के स्टोर में जाके आ रही हूँ। और आप बिलीव नहीं करोगे संगत जी कि मैं वापस आई हूँ तो मेरी कार के आसपास ब्लैक बटरफ्लाई चक्कर लगा रही थी। jai guruji, shukrana guruji, अनंतम अनंतम shukrana guruji. मतलब गुरुजी आपका, आपके परिवार का, आपके डॉगी तक का ध्यान रखते हैं, आपकी हर चीज़ का, छोटी बड़ी चीज़ का जिनका हमें पता भी नहीं होता। और shukrana guruji, आप कितनी चीज़ें ये सॉल्व कर देते हो जिनका शायद हमें पता भी नहीं चलता। बिहाइंड द सीन्स वो कहते हैं ना कि मतलब क्या होता है हमें कोई आइडिया नहीं। So thank you Guruji, thank you, thank you so much. और गुरुजी ने मेरी मेरी बेटी के इतने इतने सत्संग है मेरे पास, मैं आहिस्ता आहिस्ता करके आपको वो भी सुनाऊंगी। उसके ऊपर इतनी ब्लेसिंग्स करी हैं, आ, आ, उसकी शादी से लेकर उसकी एनर्जी से लेकर आ, मतलब बहुत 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 कृपा करी है गुरुजी ने। तो मैं आपको आ, सारे सत्संग डिटेल में एक एक करके बताऊंगी, लेकिन ये सत्संग काफ़ी लंबा हो रहा है, इसलिए मैं इसको अपनी वाणी को यही विराम देती हूँ। और मुझसे कोई भी भूल चूक हो गई हो तो मुझे माफ़ करना गुरुपा, प्लीज़ मुझे माफ़ करना। मुझे पता है मैं मैं बहुत आलसी हूँ और मैं शुक्राना करने में बहुत देर लगाती हूँ। प्लीज़ आप मेरे को एनर्जी बख्शना कि मैं जल्दी जल्दी अपने सत्संग शेयर कर पाऊँ। ओम नमो Shivaay, शिव जी सदा सहाय। ओम नमो Shivaay, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरुजी, shukrana guruji.
संगत जी, अगर आपको आज का सत्संग अच्छा लगा हो तो आप इस सत्संग को और संगत के साथ ज़रूर साझा करें, जिससे वो भी महाराज का दिव्य आशीर्वाद प्राप्त कर सके। जय गुरु जी।